नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है noisefit force smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेजोन पे और आपको मिलती है 2499 में। हालांकि इसकी प्राइस कम ज्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आपको ये स्मार्ट वॉच 2999 या उसके अंडर मिलती है तो काफी बढ़िया डील है। तो 2999 या उसके अंडर अच्छी प्राइस है, लेकिन उसके ऊपर अगर आपको पे करना पड़े तो ये आपके लिए एक एक्सपेंसिव डील होगी। यह है calling smart watch with round display. इसमें है 1.32 इंच का IPS LCD display. इसमें आपको मिलता है क्राउन बटन जिसे आप रोटेट भी कर सकते हो। इसके अलावा इसमें है 550 nits brightness, BP, heart rate और SpO2 monitor. Game है, voice assistant, theatre mode, up to 7 day battery life और ये है IP67 water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में 1 मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो हम करने वाले हैं इसका फुल सेटअप। हम देखेंगे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको किस तरीके से इसका सेटअप करना है, कौन कौन से फीचर्स और सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं इस वॉच में और इसके ऐप में। तो अनबॉक्सिंग करने पे आपको मिलेंगी इतनी चीजें। ये है user manual, warranty information card. इस वॉच के लिए आपको मिलती है 1 ईयर की वारंटी और वारंटी को कैसे एक्टिवेट करना है मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में। नॉइस के स्टिकर्स, मैग्नेटिक चार्जिंग डॉक और ये है स्मार्ट वॉच। बात करते हैं बैटरी और चार्जिंग की, तो आपको इस तरीके से डॉक पे अपनी वॉच को फिक्स करना है। जो पिन है मैच होनी चाहिए। ये रही पिन और यहाँ पे पिन, तो दोनों को आपको अलाइन करना है, इस तरीके से फिक्स करना है, प्रेस करके इस तरीके से अटैच हो जाता है। इसके बाद आपको चार्ज करना है। इसमें है 300 mAh की बैटरी और इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 2 आवर्स। आपको मिलेगा 7 डेज का बैटरी बैकअप, लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा 2 डेज का बैटरी बैकअप। चार्जिंग करने के लिए आप 5 वोल्ट या 10 वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो USB port होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। और फिर चार्जिंग डॉक को रिमूव करने के लिए आपको इस केबल को नीचे की ओर खींचना है इस तरीके से। तो जो स्मार्ट वॉच है दिखने में काफी बढ़िया है, सॉलिड है, स्टडी है, बिल्ड क्वालिटी स्पोर्टी डिजाइन है और ये है एक रगेड स्मार्ट वॉच। इसमें आपको मिलती है मेटल बॉडी, जिंक एलोय का यूज किया गया है फ्रेम के लिए और बैक में है पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक, साइड में है 3 मेटालिक बटन्स। जो स्ट्रैप्स है सिलिकॉन के, काफी बढ़िया क्वालिटी के हैं, 22 mm के। इसकी जो थिकनेस है और विड्थ है काफी परफेक्ट है। ऊपर में है मेटालिक बकल और 2 स्ट्रैप्स होल्डर। बैक की बात करेंगे तो बैक में है SpO2, heart rate and BP sensor, 2 pin charging slot, यह है स्पीकर और माइक कॉलिंग पर्पस के लिए। आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। उसके लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और इसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे वाले होल में पिन को अलाइन करना है, फिर ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और अंदर ऐसे इंसर्ट करना है इस तरीके से। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो आपको बीच वाले बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जब नॉइस का लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है।
तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है नॉइज़ फिट। तो नॉइज़ फिट इसे आपको डाउनलोड कीजिए। इसके बाद आपको इसे करना है ओपन। बॉक्स में टिक कीजिए, एग्री एंड कंटिन्यू, कंटिन्यू। आप दो तरीके से लॉगिन या साइन अप कर सकते हो नॉइज़ फिट ऐप में, अपना कोई भी जीमेल आईडी या कोई भी ईमेल आईडी। मैं करूंगा ईमेल आईडी से लॉगिन, तो ईमेल पे टैप कीजिए, अपना ईमेल आईडी एंटर कीजिए। उसके बाद आपको करना है कंटिन्यू पे टैप। उसके बाद आपके ईमेल आईडी पे जाएगा एक ओटीपी, आपको उस ओटीपी को एंटर करना है और करना है continue. While using the app पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए ताकि आपके फोन में ब्लूटूथ ऑन हो जाए। इसके बाद आपको वेट करना है, आपकी स्मार्ट वॉच यहाँ पे सर्च होगी, आपकी जो स्मार्ट वॉच है स्विच ऑन होनी चाहिए और यहाँ पे शो होगा इस स्मार्ट वॉच का नाम फोर्स, आपको उस पर टैप करना है और जो स्मार्ट वॉच है सक्सेसफुली पेयर हो चुकी है। फिर आपको करना है गेट स्टार्टेड पे टैप। कॉलिंग का फीचर अभी तक ऑन नहीं हुआ है, तो उसे ऑन करने के लिए आपको प्रोसीड पे टैप करना है। यहाँ पे आपको देखना है, नीचे शो करेगा फोर्स अवेलेबल डिवाइसेस में, आप देख पा रहे हो फोर्स कॉलिंग ऐसा लिखा होगा, आपको उस पर टैप करना है। फिर आपको पेयर पे टैप करना है। इसके बाद आपकी वॉच में कॉल का फीचर ऑन हो चुका है, मतलब कि अब आप अपनी वॉच में भी कॉल को रिसीव कर पाओगे। बैक जाइए ऐप में। तो सबसे पहले हम करेंगे डिवाइस का सेटअप। तो आपको my device के टैब पे टैप करना है। बैटरी लेवल लिखा होगा, उस पर टैप कीजिए। सबसे पहले है चेक फॉर अपडेट, तो आप यहाँ से वॉच के फर्मवेयर को अपडेट कर सकते हो। अगर अपडेट अवेलेबल होगा तो यहाँ पे शो करेगा, आप यहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हो। हालांकि अभी शो कर रहा है अप टू डेट। इसके बाद है Warranty Registration, तो आपको इस पर टैप करना है। आपने इस वॉच को कहाँ से परचेस किया है, तो मैंने किया है अमेज़न से, तो मैं इस पर टैप करूंगा। फिर आपको अपनी वॉच का सीरियल नंबर एंटर करना है। सीरियल नंबर होता है आपके बॉक्स के बैक साइड में जहां पे लिखा होता है SW, तो इस नंबर को आपको एंटर करना है इस बॉक्स में। इसके बाद सबमिट पे टैप कीजिए, आपके वॉच की वारंटी एक्टिवेट हो जाएगी। और यहाँ पे बॉटम में दिया गया है अनपेयर करने का ऑप्शन, तो अगर आप चाहते हो अपनी वॉच को अपने फोन के साथ डिस्कनेक्ट करना तो आप इसका यूज कर सकते हो। हालांकि आपको तीन ही केस में इसका यूज करना है। अगर आप इस वॉच को यूज नहीं करना चाहते, अगर आप किसी और वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करना चाहते हो, अगर आप इस वॉच में कोई भी इश्यू फेस करते हो तो उसे सोल्व करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। बाकी टाइम के लिए आपको इसका यूज नहीं करना है। बैक जाओगे तो फिर सबसे पहले है वॉच फेसेस, तो आप यहाँ से वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे 200 प्लस वॉच फेसेस। हालांकि यहाँ पे जो नेविगेशन है काफी स्लो है, काफी लैग होता है जब आप स्क्रॉल करते हो इस तरीके से। तो आप अगर किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको इस पर टैप करना है। मान लेते हैं मुझे डाउनलोड करना है ये वॉच फेस, तो मैं इस पर टैप करूंगा।
इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है। आप अपनी खुद की फोटो भी सेट कर सकते हो। तो आपको जाना है टॉप में और यहाँ पे कस्टमाइज वॉच फेस पे टैप करना है। गैलरी पे टैप कीजिए, गैलरी को ओपन कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है वॉच फेस पे, आपको उस पर टैप करना है। तो मुझे सेट करनी है ये फोटो, मैं इस पर टैप करूंगा। आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट कर सकते हो। फिर आपको टिक पे टैप करना है। टाइम जो है ऊपर में शो करेगा, आप चाहो तो टाइम को नीचे कर सकते हो। तो आपको करना है टाइम पोजीशन को बिलो पे सेट, मतलब कि टाइम अब जो होगा नीचे शो करेगा। इसके अलावा यहाँ पे है अबो टाइम बिलो टाइम, मतलब कि टाइम के ऊपर और टाइम के नीचे। मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर शो करे स्टेप्स और टाइम के नीचे शो करे डेट। तो आप इस तरीके से सेट कर सकते हो टाइम के ऊपर और नीचे। इसके अलावा ये जो फॉन्ट का कलर है आप इसे भी चेंज कर सकते हो इस स्लाइडर पे स्लाइड करके इस तरीके से। फिर आपको करना है अपडेट वॉच फेस पे टैप। तो आप इस तरीके से अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और स्वाइप करना है इस तरीके से स्विच करने के लिए, और आपको जिसे सेट करना है आपको उस पर टैप करना है। आप एक साथ अपनी वॉच में 12 वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि पहले 10 वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। जो आखिरी वाले 2 वॉच फेस होते हैं आप उन्हीं को चेंज कर सकते हो। आगे है नोटिफिकेशन, तो आपको इस पर टैप करना है। ऐप नोटिफिकेशन डिसेबल पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, नॉइस स्पीड को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए, फिर से डिसेबल पे टैप कीजिए, इसे ऑन कीजिए। मैनेज पे आपको टैप करना है और यहाँ पे ऑल पे टैप करना है। आपके फोन में जितने भी ऐप्स होंगे वो सभी ऐप्स यहाँ पे शो करेंगे। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है बॉक्स में टिक करके। तो मैंने इन ऐप्स को कर लिया है सिलेक्ट। फिर आपको करना है सेव पे टैप। तो ये जो ऐप्स मैंने की है सिलेक्ट, इन सभी ऐप्स से मुझे आएगी नोटिफिकेशन मेरी वॉच में। बैक जाइए, आगे है SMS alert. तो अगर आप SMS पाना चाहते हो अपनी वॉच में तो आपको इस पर टैप करना है, इसे ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए, बैक जाइए। आगे है Call Alert. अगर आप चाहते हो कोई भी कॉल आए तो आपकी वॉच में शो करे तो आपको इस पर टैप करना है, इसे ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए परमिशन को, ताकि आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव कर सको। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल आ चुका है, वॉच में रिंगटोन भी प्ले हो रही है और वाइब्रेट भी कर रही है वॉच। कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा। यहाँ पे मिलेंगे आपको दो ऑप्शन, कॉल को कट करने का और इसे एक्सेप्ट करने का। अगर आपने इसे कर लिया एक्सेप्ट तो आपको मिलेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शन। ये है कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का ऑप्शन, हालांकि आपको स्लाइड नहीं करना है, टैप करना है वॉल्यूम अप या वॉल्यूम डाउन करने के लिए इस तरीके से।
इसके बाद है कट करने का ऑप्शन और ये है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन। अगर आपने माइक को म्यूट किया तो सामने वाले को आपकी आवाज़ नहीं जाएगी। हालांकि इसमें कॉल को स्विच करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। अगर मैंने अपने फ़ोन को वाइब्रेट या साइलेंट पे सेट किया तो क्या मेरी वॉच में रिंगटोन प्ले होगी? तो आप देख सकते हो मैंने अपने फ़ोन को साइलेंट मोड पे सेट किया है। ऐसे में मेरी वॉच में केवल वाइब्रेशन हो रहा है, रिंगटोन प्ले नहीं हो रही है। तो अगर आप अपने फ़ोन को रिंगर मोड पे रखोगे तो रिंगटोन बजेगी आपकी वॉच में। अगर आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड पे रखोगे तो आपकी वॉच में रिंगटोन नहीं बजेगी, आपकी वॉच करेगी केवल वाइब्रेट। अगर आपको कॉलिंग के फीचर को ऑफ करना है तो आप उसे ऑफ भी कर सकते हो। आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे सबसे पहले है फोन का फीचर, आपको इस पर टैप करके करना है ऑफ। मतलब कि अब आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे, हालांकि आपको शो करेगा कि किसका कॉल आ रहा है और आप उसे कट भी कर पाओगे इस तरीके से। तो आप इसे कट कर पाओगे या आप इस कॉल के प्रीव्यू को यहाँ से रिमूव भी कर सकते हो इस पर टैप करके। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी SMS आता है तो किस तरीके से शो करेगा। SMS आ चुका है। अच्छी बात है कि जब SMS आता है तो वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाता है और वॉच करती है वाइब्रेट। इस तरीके से आप जो प्रीव्यू है मैसेज का रीड कर सकते हो। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो करना है स्वाइप अप और ये रहा आपका SMS, आप टैप करके उसे रीड कर सकते हो। हालांकि जो SMS में आप देखोगे तो 3 ही लाइन शो करती है मैक्सिमम, इसीलिए पूरा मैसेज जो होगा, लंबा मैसेज अगर होगा तो अलग अलग हिस्सों में शो करेगा। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा। तो व्हाट्सएप मैसेज आ चुका है और अच्छी बात है कि व्हाट्सएप आने पर भी डिस्प्ले इसका ऑन होता है और वॉच करती है वाइब्रेट। व्हाट्सएप का आइकन, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा और आपको मिलेगा वो मैसेज। अगर आपने देखना मिस कर दिया तो कीजिए स्वाइप अप, ये रहा आपका व्हाट्सएप मैसेज, टैप कीजिए। हिंदी फॉन्ट पार्शियली सपोर्ट करते हैं लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते और आप व्हाट्सएप में यहाँ पे 5 से 6 लाइन रीड कर सकते हो। आप यहाँ पे एक साथ अपने पिछले 5 मैसेज को रीड कर सकते हो। अगर आपको सभी को एक साथ करना हुआ क्लियर तो नीचे मिलेगा आपको ऑप्शन क्लियर ऑल का। आगे है हेल्थ मॉनिटर, तो टैप कीजिए। सबसे पहले है SpO2 measurement, तो टैप कीजिए। तो अगर आपने SpO2 major किया होगा अपनी वॉच में, उसका लास्ट टाइम का डेटा यहाँ पे शो करेगा। हालांकि आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो अपनी वॉच में SpO2 measurement, तो यहाँ पे होगा मेजर। इसके बाद है वॉक रिमाइंडर, मतलब कि सेडेंटरी रिमाइंडर। तो अगर आपने इसे ऑन किया है, मतलब कि अगर आप 1 घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के ऐसे ही बैठे हुए हो आइडली, 1 घंटे के दौरान ना आप चले ना आप उठे, तो आपको आएगा हर घंटे एक अलर्ट कि अब आपको चलना चाहिए, उठना चाहिए। तो सुबह के 10 से लेकर रात के 10 बजे तक आपको हर घंटे आएगा अलर्ट, अगर आप हर घंटे कोई भी एक्टिविटी या मूवमेंट नहीं करते तो।
इसके आगे है माई अलार्म्स। आप अपनी वॉच से अलार्म को सेट नहीं कर सकते, अलार्म को सेट करना होगा तो आपको यही से करना पड़ेगा। आपको इस पर टैप करना है। आप यहाँ पे एक साथ 3 अलार्म को ऐड कर सकते हो। आपको टाइम पे टैप करना है, टाइम सेट कीजिए, our, minute, AM, PM आपको सेट करना है। इस तरीके से कौन से कौन से दिन को आपको अलार्म को प्ले करना है उन दिन को आपको चूज करना है। सेव पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप अलार्म को ऐड कर सकते हो, यहाँ से ऑन ऑफ भी कर सकते हो और टैप करके उसे चेंज भी कर सकते हो। जो भी अलार्म आप सेट करोगे उसे आप देख पाओगे अपनी वॉच में भी, और जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का रिमाइंडर आपकी वॉच में वाइब्रेशन के साथ। सेव करने के लिए सेव पे टैप कीजिए। आगे है गूगल फिट। तो अगर आप गूगल फिट का यूज करते हो तो आपको करना है कनेक्ट पे टैप। इससे होता क्या है, नॉइस फिट ऐप में आपका जो भी डेटा है, जैसे कि आपका heart rate, SpO2, steps, distance, kilo calorie, energy, ये जो सारा डेटा है सिंक होता है गूगल फिट में। मतलब कि आप दोनों ऐप में अपने हेल्थ और एक्टिविटी डेटा को देख पाओगे। तो अगर आप ऐसा चाहते हो तो आपको इसे ऑन करना है। आगे है माई कॉन्टैक्ट्स। तो आप अपनी वॉच में एक साथ 8 कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो ताकि आप उन्हें क्विकली डायल कर सको। तो आपको इस पर टैप करना है, ऐड पे टैप कीजिए। जिस किसी कॉन्टैक्ट को आपको ऐड करना है उस कॉन्टैक्ट के सामने बॉक्स होगा, आपको उसमें टिक करना है। इस तरीके से मैं किसी भी 8 कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट कर लेता हूं। तो मैंने कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर लिया है। फिर आपको करना है सेव पे टैप। जिस ऑर्डर में आपको ये कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे शो कर रहे हैं सेम उसी ऑर्डर में आपकी वॉच में भी शो करेंगे। हालांकि आप इन्हें ऊपर नीचे कर सकते हो। डॉट के आइकन पे लॉन्ग टैप करके आपको ड्रैग करना है इस तरीके से ऊपर नीचे करने के लिए। अगर आपको इनमें से किसी को रिमूव करना है तो क्रॉस के साइन पे टैप करके आप उसे रिमूव कर सकते हो। ऐड करने के लिए ऐड पे टैप कीजिए। फिर आपको करना है सेव पे टैप। आपको इस कॉन्टैक्ट में ऐसा कोई भी नंबर ऐड नहीं करना जिसमें कि स्टार या हैश हो। अगर आप ऐसा कोई नंबर ऐड करोगे तो आपके कॉन्टैक्ट सिंक नहीं होंगे आपकी वॉच में। आगे है वेदर सेटिंग्स। तो अगर आप वेदर इन्फो देखना चाहते हो अपनी स्मार्ट वॉच में तो आपको इसे ऑन करना है। फिर आपकी वॉच में आप वेदर देख पाओगे आपके लोकेशन का। आगे है फाइंड my device. तो आप इस ऑप्शन के जरिए अपनी स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है, आपको मिल नहीं रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच करती रहेगी वाइब्रेट। सर्च पे टैप कीजिए। स्टॉप करने के लिए स्टॉप पे टैप कीजिए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। आगे है कैमरा शटर, मतलब कि कैमरा कंट्रोलर। तो आपको इस पर टैप करना है, अलाउ करना है। आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपकी वॉच में ओपन होगा शटर। तो आप टैप करके या फिर शेक करके फोटो कैप्चर कर सकते हो अपने फोन में। जो भी आप फोटो कैप्चर करोगे आप इस पर टैप करके देख पाओगे और आप यहां से कैमरा को कर सकते हो रोटेट।
आगे है रिस्ट सेंस, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर। तो ये बाय डिफॉल्ट ऑन रखा गया है, मतलब कि अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर आप अपनी वॉच को ऊपर उठाओगे डिस्प्ले इसका ऑन हो जाएगा। इसे कहते हैं रेस्ट वेक का फीचर या रिस्ट सेंस। तो जब भी आप अपनी वॉच को पहनोगे आपको अपनी कलाई को टिल्ट करना है टाइम को देखने के लिए, डिस्प्ले इसका ऑन हो जाएगा। आगे है डिवाइस सेटिंग्स। इसमें सबसे पहले है DND। तो अगर आप DND को ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल नहीं आएगा। इसके अलावा कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा आपकी वॉच में। आगे है डिवाइस टाइम। आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते, जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है सेम वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप टाइम फॉर्मेट को चेंज कर सकते हो, आपको 12 आवर पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, 12 our या फिर 24 आवर। आपको कौन से फॉर्मेट में टाइम को शो करना है आपकी वॉच में, आपको उस फॉर्मेट पे सिलेक्शन करके करना है सेव पे टैप। अगर आप चाहते हो जो टाइम जैसा टाइम आपके फोन में शो कर रहा है सेम वही टाइम मेरी वॉच में भी शो करे, तो आपको सिंक टाइम पे टैप करना है। अब बात करते हैं प्रोफाइल सेटिंग्स की। तो आपको होम पेज पे टैप करना है, ऊपर में 3 बार पे टैप करना है, प्रोफाइल नेम पे टैप कीजिए, एडिट पे टैप कीजिए। आप यहाँ से अपनी profile photo, name, gender, date of birth, location, interest, height, weight change कर सकते हो जब चाहे तब। इस तरीके से फिर आपको करना है सेव पे टैप। और फिर है माई गोल्स। तो आप अपने जो डेली गोल्स है उन्हें चेंज कर सकते हो। यहाँ से आपको एडिट पे टैप करना है। डेली आपको कितनी कैलोरी बर्न करनी है, डेली आपको कितना डिस्टेंस कवर करना है, डेली आपको कितना स्टैंडिंग our रखना है। एक स्टैंडिंग our का मतलब होता है अगर आप एक घंटे में मिनिमम 1 मिनट के लिए वर्कआउट करोगे तो उसे कहते हैं 1 स्टैंडिंग our. और आपको डेली कितने स्टेप चलने हैं आप यहाँ से इस तरीके से चेंज कर सकते हो सभी गोल्स को। आपको फिर करना है सेव पे टैप। फिर होम पेज पे आपको यहाँ पे शो करेगा आपका हेल्थ ओवरव्यू, मतलब कि आपकी एक्टिविटी और वाइटल डेटा। तो आपको व्यू ऑल पे टैप करना है। ये ग्राफ शो कर रहा है आज की एक्टिविटी, तो आज का डेटा ही है, आज आपने कितनी कैलोरी बर्न की है, आज के स्टेप्स और आज का डिस्टेंस। आप अपने डिस्टेंस और स्टेप काउंट को डिटेल में चेक कर सकते हो टैप करके। यहाँ पे शो करेगा कि आपने टाइम के हिसाब से कितने स्टेप चले हैं, day wise, week wise, month wise, year wise आप चेक कर सकते हो। सेम तरीके से डिस्टेंस को भी चेक कर सकते हो। और जो भी आपने अपना वाइटल मेजर किया है जैसे कि हार्ट रेट और SpO2, तो यहाँ पे आप जान सकते हो उसका डेटा ग्राफ वाइज आपको शो करेगा टाइम के हिसाब से। और यहाँ पे day wise, week wise, month wise, year wise आप अपने जो वाइटल है उन्हें चेक कर सकते हो डिटेल में इस तरीके से। और ये है स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा रिकॉर्ड हो तो आपको सोते हुए अपनी वॉच को पहनना है। अगर आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड नहीं भी होगी फिर भी आपकी वॉच में रिकॉर्ड होगा स्लीप डेटा। और फिर आप उस पर टैप करके चेक कर सकते हो अपने स्लीप डेटा को कि आप कितने घंटे सोए, सोने के दौरान आपका हार्ट रेट कौन से रेंज में था, आपके अलग अलग स्लीप स्टेजेस और उसका टाइम यहाँ पे शो किया जाएगा। आप टाइमलाइन के साथ इसे चेक कर सकते हो इस तरीके से। और फिर बैक करोगे तो होम पेज पे नीचे आपको शो करेगा लास्ट में रिसेंट वर्कआउट। तो आपने जो भी वर्कआउट किए हैं आपके स्मार्ट वॉच में यहाँ पे शो किए जाएंगे। आपको व्यू ऑल पे टैप करना है। ये रहे सारे वर्कआउट जो आपने किए आपकी वॉच में, तो आप उस पर टैप करके चेक कर सकते हो इन सभी वर्कआउट को डिटेल में।
अगर आप चाहते हो आपकी वॉच आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो और ये जो ऐप है ठीक से वर्क करे बैकग्राउंड में, तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इस ऐप को ओपन करना है रिसेंट ऐप में, ऐप आइकन पे टैप करना है और करना है लॉक this app. आपके फोन में होगा लॉक का आइकन या लिखा होगा कीप ओपन, आपको उस पर टैप करना है। इसके अलावा आपको जाना है ऐप इन्फो में, बैटरी में, और आपको सेट करना है इससे पहले पे अनरिस्ट्रिक्टेड पे। तो हमने इस ऐप के जरिए अपने स्मार्ट वॉच को सेटअप कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको अपनी स्मार्ट वॉच को कैसे यूज करना है। इस स्मार्ट वॉच में आपको मिलती है तीन बटन्स, ऊपर, नीचे और मिडल में। जो बीच वाली है वो है 2 in 1, मतलब कि क्राउन बटन, जिसे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे घुमा भी सकते हो। प्रेस करने के हैं तीन फंक्शंस। तो मान लेते हैं डिस्प्ले आपकी वॉच में ऑफ है, तो इसे ऑन करने के लिए आप बटन पे प्रेस कर सकते हो इस तरीके से। और आप अगर किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको बैक जाना है डायरेक्ट होम पेज पे, तो आपको इस पे प्रेस करना है डायरेक्ट होम पेज पे जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप अपनी वॉच को कर पाओगे स्विच ऑफ। आपको टिक पे टैप करना है स्विच ऑफ करने के लिए। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको जाना है बैक स्टेप बाय स्टेप, तो आपको ऐसे स्वाइप राइट करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां पे अगर आपको नेविगेट करना हुआ ऊपर नीचे, तो आपको इसे करना है रोटेट इस तरीके से, स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करने के लिए। इतना ही नहीं, जो मेन मेनू है उसे भी आप नेविगेट कर सकते हो इस तरीके से। इन तीनों बटन का एक कॉमन फंक्शन है, तो अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है तो आप किसी भी बटन पे प्रेस करके डिस्प्ले को ऑन कर सकते हो, फिर चाहे ऊपर प्रेस करो या फिर नीचे। ऊपर वाली जो बटन है वो है मेनू को एक्सेस करने के लिए, तो आप इस पर प्रेस करके क्विकली मेन मेनू को एक्सेस कर सकते हो इस तरीके से। फिर से प्रेस करोगे तो बैक जाओगे, इस तरीके से आप मेन मेनू को एक्सेस कर सकते हो ऊपर वाले बटन के जरिए। नीचे वाले बटन के हैं दो फंक्शंस, तो आप इस पर प्रेस करके जो स्पोर्ट मोड है या वर्कआउट मोड है उसे क्विकली एक्सेस कर सकते हो इस तरीके से। वर्कआउट मोड को एक्सेस करने के लिए ये बटन दिया गया है। और अगर आप इस पर लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप जो वॉच फेस है उसे चेंज कर सकते हो। आपको इसे स्वाइप करना है वॉच फेस को चेंज करने के लिए, और आपको अगर सेट करना है इसे तो इस पर टैप कीजिए। होम पेज पे अगर आप स्वाइप अप करोगे तो आप अपने जो मैसेज है यहाँ पे रीड कर सकते हो। और होम पेज पे अगर आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर, डेट और डे यहाँ पे शो करता है, इसके अलावा वेदर, और यहाँ पे सबसे पहला जो आइकन है वो है बैटरी सेवर मोड का। तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में बैटरी सेव होगी, लेकिन आपकी वॉच में होंगी चार चीजें। कॉलिंग का फीचर ऑफ हो जाएगा, ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा, और जो रेस्ट टू वेक का फीचर है वो भी ऑफ हो जाएगा। और ये है थिएटर मोड। थिएटर मोड को अगर आप ऑन करोगे तो आपकी वॉच में वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा और ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट हो जाएगी इस तरीके से। और ये है म्यूजिक प्लेयर, तो आप इस पर टैप करके क्विकली म्यूजिक प्लेयर को ओपन कर सकते हो, यहाँ से प्ले कर सकते हो म्यूजिक को। म्यूजिक अगर प्ले नहीं हुआ तो आपको अपने फोन में म्यूजिक ऐप को ओपन करना है, प्ले करना है, पॉज करना है, इसके बाद प्ले कीजिए, म्यूजिक अब प्ले होगा।
वॉल्यूम को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। प्रीवियस, नेक्स्ट। हालांकि जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है आपकी वॉच में, आप चाहते हो म्यूजिक प्ले हो आपके फोन में, तो आपको जाना है आपके फोन के ब्लूटूथ सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे होगा फोर्स कॉलिंग, उसके सामने गियर का आइकन होगा, आपको उस पर टैप करना है और जो ऑडियो लिखा हुआ है आपको उस टॉगल को ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप म्यूजिक प्ले करोगे तो प्ले होगा आपके फोन में। तो अगर आप कोई भी मीडिया प्ले करोगे आपके फोन में, फिर चाहे कोई भी म्यूजिक हो, वीडियो हो या फिर यूट्यूब हो, तो उसका जो साउंड होगा प्ले होगा आपकी वॉच में अगर आपने इसे ऑन किया तो। अगर आपने इसे ऑफ किया तो जो भी आप मीडिया प्ले करोगे उसका साउंड प्ले होगा आपके फोन में। और ये है वाइब्रेशन का टॉगल, तो इस पर टैप कीजिए। यहाँ पे मिलेंगे आपको तीन ऑप्शन। अगर आपको अपनी कलाई पे वाइब्रेशन ज्यादा फील करना है तो रखिए स्ट्रॉन्ग पे। अगर आपको हल्का सा चाहिए वाइब्रेशन तो आपको सेट करना है मीडियम पे। अगर आपको वाइब्रेशन नहीं चाहिए तो रखिए ऑफ पे। फिर ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टॉगल, तो आप यहाँ पे स्लाइड करके ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। ब्राइटनेस इसकी काफी अच्छी है, तो आप आउटडोर में भी काफी अच्छी तरीके से अपनी वॉच को यूज कर पाओगे। और लास्ट में है सेटिंग्स, इसमें सबसे पहले है फोन का फीचर, तो आप यहाँ से भी फोन के फीचर को ऑन ऑफ कर सकते हो। अगर फोन का फीचर ऑफ है मतलब कि आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव करना है तो इसे ऑन कीजिए, तो आप वन टैप में कॉल के फीचर को ऑन ऑफ कर सकते हो यहाँ से। फिर है कॉल रिसेट, तो आपने जो भी कॉन्टैक्ट्स ऐड किए हैं, आपकी जो भी कॉल हिस्ट्री आपकी वॉच में शो करती है, अगर आपको सभी को डिलीट करना हुआ तो आप कर सकते हो कॉल रिसेट। फिर है डिस्टर्ब, मतलब कि DND, तो आप वन टैप में यहाँ से DND को ऑन कर सकते हो। इसके बाद है स्टॉप वॉच, यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो, लैप देने का भी ऑप्शन दिया गया है। आगे है अलार्म, जो हमने सेट किया अलार्म यहाँ पे शो करेंगे। हालांकि आप इन्हें यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते। इसके बाद है टाइमर, तो आप यहाँ से टाइमर को भी स्टार्ट कर सकते हो। मैक्सिमम है 3 आवर का टाइमर। जो टाइमर है बैकग्राउंड में भी वर्क करता है, तो आप किसी भी फंक्शंस को ऑन करते हो फिर भी टाइमर यहाँ पे चालू रहेगा इस तरीके से। मेनू व्यू है दो तरीके से, एक है ग्रिड व्यू जो हम देख चुके हैं, इसे कहते हैं ग्रिड व्यू। आपको सबसे पहले तो उस ऑप्शन को नीचे लाना है, फिर बीच में जब आता है तब आपको उस पर टैप करना है ओपन करने के लिए। मैं रखूंगा लिस्ट व्यू, इस तरीके से शो करेंगे मेन मेनू। ब्राइटनेस आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। बाद में है वाइब्रेशन, तो आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ से उसकी इंटेंसिटी भी चेंज कर सकते हो। और ये है थिएटर मोड, आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो थिएटर मोड को। रिसेट करोगे तो आपकी वॉच में जो भी डेटा होगा वो सब कुछ हो जाएगा डिलीट। ये है स्विच ऑफ करने का ऑप्शन, अबाउट, और ये है ऐप डाउनलोड जो हम पहले ही कर चुके हैं, तो आपको इसे स्कैन करने की जरूरत नहीं है।
अब बात करते हैं शॉर्टकट्स की। तो आपको शॉर्टकट को एक्सेस करने के लिए करना है स्वाइप लेफ्ट। सबसे पहले है AI voice. तो आपके फोन में अगर सीरी, गूगल असिस्टेंट या फिर बिक्सबी है तो आप उसका यूज कर सकते हो। आपको इस पर टैप करना है। How is the weather today.
It's 21 and clear. Sunday, it'll be sunny, with a high of 33 and a low of 18.
इसमें अच्छी बात यह है कि आपका फोन अगर लॉक होता है फिर भी ये फीचर काम करेगा। When is the next cricket match.
Australia will play India on Thursday at 9:30 a.m.
इसके आगे है टुडेज एक्टिविटी और टुडेज डेटा। तो आप यहाँ पे टैप करके स्टेप्स को चेक कर सकते हो, स्टेप्स, किलो कैलोरी एनर्जी और डिस्टेंस। इसके अलावा आपका स्लीप डेटा, कितने घंटे आप सोए, लाइट स्लीप, डीप स्लीप का टाइम। इसके अलावा ये है आपकी एक्टिविटी, अगर आप कोई भी वर्कआउट करोगे तो यहाँ पे शो करेगा लास्ट टाइम आपने कौन सा वर्कआउट किया था। अगर आपको स्टार्ट करना हो वर्कआउट को तो आपको इस पे टैप करना है। ये रहे आपके अलग अलग वर्कआउट मोड। यहाँ पे है 30 वर्कआउट मोड। अगर आपको किसी भी वर्कआउट मोड को स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है। तो यहाँ पे शो होगा कितना टाइम हुआ है इस वर्कआउट को, आपके steps, distance, kilo calorie energy. इसके अलावा आपका रियल टाइम हार्ट रेट आप यहाँ पे भी चेक कर सकते हो। अगर आपको इसे पॉज करना है तो स्वाइप राइट करके कीजिए पॉज, रिज्यूम। अगर आपको इसे एंड करना है तो कीजिए इसे एंड इस तरीके से। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो आपकी वॉच में, आपके ऐप में, तो आपको मिनिमम 1 मिनट के लिए वर्कआउट करना है। इसके आगे है फोन कॉल का फीचर। सबसे पहले कॉन्टैक्ट्स, जो भी आपने 8 कॉन्टैक्ट्स ऐड किए आपके ऐप में, यहाँ पे शो करेंगे। आप किसी भी कॉन्टैक्ट पे टैप करके कॉल कर सकते हो। अगर आपको कॉल करना है इसे तो इस पर टैप कीजिए। फिर डायल पैड, तो आप किसी भी नंबर को डायल करके यहाँ से कॉल कर सकते हो इस तरीके से। डायल पैड पे जो सिंबल्स है आप उन्हें भी ऐड कर सकते हो। आपको उस नंबर पे लॉन्ग टैप करना है उस सिंबल को ऐड करने के लिए, स्टार, हैश और प्लस को ऐड करने के लिए। और ये है रिसेंट कॉल्स, मतलब कि आपकी कॉल हिस्ट्री। तो जो भी आपने कॉल्स किए हैं यहाँ पे शो करेंगे। पिछले 4 कॉल्स आप देख सकते हो यहाँ पे। अगर आपको इनमें से किसी को भी कॉल करना हो फिर से तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। हालांकि आप अपनी कॉल हिस्ट्री को डिलीट नहीं कर सकते। इसके आगे है हेल्थ, तो यहाँ पे टैप करके आप अपना हार्ट रेट मेजर कर सकते हो। अभी जितना आएगा रिजल्ट यहाँ पे शो करेगा और आज का मैक्सिमम मिनिमम। इसके अलावा ये है ब्लड प्रेशर, तो आप टैप करके अपने बीपी को मेजर कर सकते हो। यहाँ पे शो करेगा आपका SBP DBP value. इसके बाद है SpO2, तो आप यहाँ से मेजर कर सकते हो अपने SpO2 को। अभी का SpO2 maximum minimum, और ये जो होता है नॉर्मली 95 या उसके ऊपर होना चाहिए। इसके आगे है वेदर, अभी फिलहाल कितना है आज का मिनिमम मैक्सिमम, और आने वाले अगले 6 दिन का वेदर चेक कर पाओगे मिनिमम मैक्सिमम टेम्परेचर के साथ। इसके बाद है कैमरा कंट्रोलर, तो अगर आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में ओपन होना चाहिए कैमरा, लेकिन कैमरा ओपन होता नहीं है। अगर आप ऐप को ओपन भी करोगे फिर भी ये फीचर काम नहीं करता, आप देख सकते हो। तो ये जो शटर का ऑप्शन है, ये काम नहीं कर रहा है अभी फिलहाल। इसके आगे है म्यूजिक प्लेयर जो हम देख चुके हैं। तो अब बात करते हैं मेन मेनू की। तो उसे एक्सेस करने के लिए आपको करना है स्वाइप राइट। सबसे पहले है AI voice जो हम देख चुके हैं। फिर है ब्रीदिंग वर्कआउट, तो आपको इस पर टैप करना है, स्टार्ट करना है। जैसे सर्कल छोटा होता है बड़ा होता है उस तरीके से आपको सांस लेनी है छोड़नी है। इनहेल मतलब सांस लेनी है, एक्सहेल मतलब सांस छोड़नी है। ऐसे करना है आपको 8 बार। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। आगे है फाइंड फोन, तो आप इस ऑप्शन के जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं पर रख दिया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। आपको टैप करना है और करना है टैप टू फाइंड पे टैप। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। इसके बाद है स्टेप्स, स्लीप जो देख चुके हैं। गेम्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं 2 गेम्स, यंग बर्ड और 2048। तो ये था noisefit force smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।